नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित astrologer. आपका मुक्ता ज्योतिष चैनल में स्वागत है। और आज हम बात करेंगे market astrology का जो हम ज्ञान आपको दे रहे हैं, बेसिक ज्ञान कि किस प्रकार से हम इसको समझ सकते हैं, तो ज़रूर आप इस इन वीडियो के माध्यम से ज़रूर जान सकते हैं, क्योंकि ये मैंने आपको तीन पार्ट दे चुके हैं। अब ये चौथा पार्ट है, इसमें हम देखते हैं कि क्या हम आपको जानकारी देने वाले हैं। चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए और इसके साथ आप कार्यालय से gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil आदि की दैनिक प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं, कॉल्स भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आप हमारे चैनल के नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से जो है, मैंने आपको अभी चार, चौथा पार्ट ही आज मैं देने वाली हूँ आपको। सबसे पहले मैंने आपको राशि बतलाई, किस प्रकार से अंशों का विभाजन होता है, किस प्रकार से हम राशि अंश कला का ज्ञान देखते हैं कि किस प्रकार से पढ़ते हैं, और आपको मास क्या होते हैं और इसके साथ तिथियों की गणना कैसे की जाती है, शुक्ल पक्ष कृष्ण पक्ष क्या होता है, ये एस्ट्रोलॉजी की बेसिक जानकारी रहती है। अब आज हम चौथे पार्ट में, जैसे मैंने आपको बतलाया था कि बतलाऊंगी कि नक्षत्र क्या होते हैं, तो जी हाँ दोस्तों, सत्ताईस नक्षत्र रहते हैं और सत्ताईस ही जो रहते हैं योग रहते हैं। तो योग और नक्षत्र इनका प्रभाव भी मार्केट पर पड़ता है। तो सबसे पहले सत्ताईस नक्षत्रों के नाम हम जान लेते हैं, कौन-कौन से नक्षत्र हैं क्रमशः। तो सबसे पहले जो नक्षत्र आता है अश्वनी, दूसरे नंबर पे भरणी, कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, आर्द्रा, पुनर्वसु, पुष्य, अश्लेषा, मघा, पूर्व फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी, हस्त, चित्र, स्वाति, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा, मूल, पूर्वाषाढ़ा, उत्तराषाढ़ा, श्रवण, धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्वा भाद्रपद, उत्तरा भाद्रपद और रेवती। जी हाँ दोस्तों, ये सत्ताईस नक्षत्र रहते हैं, लेकिन उत्तराषाढ़ा और श्रवण नक्षत्र के बीच एक छोटा नक्षत्र होता है जिसे हम अनेक जगह शुभ कार्यों में बहुत अधिक उपयोग करते हैं, वह होता है अभिजीत मुहूर्त और अभिजीत नक्षत्र। इसी को अभिजीत मुहूर्त कहा जाता है, जिसमें हम शुभ काम करते हैं तो सारे शुभ काम जो रहते हैं शुभ होते हैं और शुभ कार्यों के लिए इस नक्षत्र का बहुत अधिक उपयोग किया जाता है। यह नक्षत्र प्रतिदिन आता है। अब इसके बाद हम देखेंगे कि जिस प्रकार से जो सत्ताईस नक्षत्र होते हैं और बारह बारह राशियों को सत्ताईस नक्षत्रों में विभाजित किया जाता है, तो जो एक राशि रहती है उसमें सवा दो नक्षत्र का वास होता है। मतलब सवा दो नक्षत्र जो रहते हैं एक राशि में बनते हैं, जिनको हम चरण के नाम से एक प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण, चतुर्थ चरण, तो इस प्रकार से चार चरण होते हैं। तो ऐसे दो सवा दो नक्षत्र जो रहते हैं एक राशि में बनते हैं।
अगले बार इसके बाद हम देखेंगे और एक नक्षत्र जो होता है तेरह अंश और बीस कला का होता है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि योग क्या होते हैं। तो जो योग रहते हैं वह भी सत्ताईस होते हैं। तो इनका नाम जैसे मैं आपको बतलाती हूँ, सबसे पहला योग होता है विषकुंभ योग होता है, प्रीति योग है, आयुष्मान योग है, सौभाग्य है, शोभन है, अतिगंड है, सुकर्मा है, धृति है, शूल है, गंड है, वृद्धि योग, ध्रुव, व्याघात, हर्षण, वज्र, सिद्धि, व्यतिपात, वरियान, परिधि, शिव, सिद्धि, साध्य, शुभ, शुक्ल, ब्रह्मा, इंद्र और वैधृति। जी हाँ दोस्तों, ये सत्ताईस योग होते हैं। इनका भी हमारे मार्केट पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है और हमारे दैनिक जीवन पर भी प्रभाव पड़ता है। जब भी व्यतिपात आदि योग पड़ जाते हैं तो ये कष्ट परेशानी देने वाले कहे जाते हैं। ऐसे शूल योग है, व्याघात योग है, इनका बहुत अधिक देखा जाता है शुभ कार्यों के लिए और एस्ट्रोलॉजी में भी देखा जाता है। कभी ये योग पढ़ते हैं तो मंदी हो जाती है मार्केट और कभी पढ़ते हैं तो तेज़ी हो जाती है। तो इस प्रकार से ये योग रहते हैं। अब जैसा कि हमें पंचांग में देखना है तो अब जब आप एस्ट्रोलॉजी और मार्केट का काम करते हैं तो जो मार्केट में काम करते हैं उनके पास पंचांग अवश्य है रहता है, चाहे वो किसी भी लेखक का हो, किसी का भी हो। तो मैं पंचांग की गणना के लिए आपको पंचांग का कल उदाहरण दिखलाऊंगी कि किस प्रकार से पंचांग रहता है और हम इस पंचांग को देख करके तिथि, योग, मुहूर्त और नक्षत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो ये जानकारी भी आपको कल मैं बतलाऊंगी। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।